Let's improve English.
उसके शैतानी दिमाग में एक आइडिया आया। तब मेरा माथा ठनका। उसने तो कहा था कि उसके पास पैसे नहीं है, जैसे कि वो खर्चा कर रहा था। फिर अचानक से मुझे याद आया, अरे यार मेरा माथा ठनका एकदम से। उसने तो पहले कहा था कि उसके पास पैसे नहीं है, फिर वो इतना खर्चा कैसे कर रहा है? इन सेंटेंसेस को हम English में कैसे कह सकते हैं? इसी तरह के कुछ हिंदी सेंटेंसेस का English Translation मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ सीखेंगे। तो इस फर्स्ट सेंटेंस को देखते हैं। उसके शैतानी दिमाग में एक आइडिया आया। An idea struck his mischievous mind. An idea struck his mischievous mind. ये स्ट्रक एक्चुअली में स्ट्राइक की सेकंड फॉर्म है। इसका यूज हम कई बार करते हैं ऐसी बात करने के लिए कि अचानक से आपके माइंड में कोई थॉट आया, कोई आइडिया आया। An idea struck his mischievous mind, यानी कि शैतानी दिमाग। तब मेरा माथा ठनका, यानी फिर अचानक से मुझे याद आया। Then it struck me that he'd said he didn't have money. That he'd said यानी he had said, past perfect tense, he didn't have money. उसने तो कहा था कि उसके पास पैसे नहीं है। It struck me that he'd said he didn't have money. तब मेरा माथा ठनका, मतलब फिर मुझे अचानक से याद आया। Then it struck me that he had said, उसने कहा था he didn't have money, उसके पास पैसे नहीं है। उसने मुझे आखिरी चेतावनी दी, यानी उसने आखिरी में मुझसे कुछ कहा कि या तो ऐसा कर दो नहीं तो ऐसा होगा। उसने मुझे आखिरी चेतावनी दी। मुझे आखिरी चेतावनी मिल चुकी है। आखिरी चेतावनी को English में अल्टीमेटम कहते हैं। He gave me an ultimatum. He gave me an ultimatum. मुझे आखिरी चेतावनी मिल चुकी है। I have received an ultimatum. I have received an ultimatum. आप मुझे आवाज़ क्यों दे रहे थे? आपने मुझे आवाज़ क्यों दी थी? किसी को पुकारना, जोर जोर से चिल्ला के किसी को आवाज़ देना, किसी को पुकारना। Call out to someone. Why were you calling out to me? Why were you calling out to me? यानी मुझे आप आवाज़ क्यों दे रहे थे? Why did you call out to me? आपने मुझे आवाज़ क्यों दी थी? Why did you call out to me? पता नहीं वो मुझ पे क्यों झपटा, एकदम से क्यों कूद के पड़ा मेरी ओर। वो गुस्से में मेरी ओर झपटा, मेरी ओर कूद के पड़ा, एकदम से गुस्से से झपटा वो। इस तरीके से झपटने को English में पाउंस करना कहते हैं। I don't know why he pounced on me. I don't know why he pounced on me. वो गुस्से से मेरी ओर झपटा। He pounced on me angrily. He pounced on me angrily. तुमने मुझे मेरे भाई की याद दिला दी। मुझे याद दिला देना कि दूध उबालना है। किसी को कुछ याद दिला देना English में रिमाइंड कहते हैं। कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं रिमाइंड और रिमेंबर में। रिमेंबर मतलब होता है कुछ याद होना या कुछ याद करना, और रिमाइंड का मतलब होता है किसी को याद दिलाना।
You reminded me of my brother. You reminded me of my brother, यानी मेरे भाई की याद दिला दी आपने मुझे। Remind me to boil the milk. Remind me to boil the milk. दूध गर्म करना है, दूध उबालना है, मुझे याद दिला देना। Remind me to do something, यानी कुछ करना है, वो चीज़ मुझे याद दिला देना। लड़ाई को देखने के लिए लोगों ने भीड़ लगा दी। लड़ाई को देखने के लिए लोगों ने भीड़ लगा दी, झुंड लगा दिया, बहुत सारी भीड़ लगा दी वहां पे। People flocked to see the fight. People flocked to see the fight, यानी लोगों ने फ्लॉक कर दिया, भीड़ लगा दी। फ्लॉक मतलब झुंड, भीड़। इसको एज अ वर्ब भी हम यूज कर सकते हैं। People flocked to see the fight, यानी फाइट को देखने के लिए लोगों ने फ्लॉक किया, भीड़ लगा दी। People thronged to see the fight. People thronged to see the fight, यानी फाइट को देखने के लिए पीपल थ्रॉन्ग्ड। उसे स्कूल से खदेड़ के निकाल दिया गया। स्कूल से उसे निकाल दिया गया। उसे गांव से खदेड़ के निकाल दिया गया है। Present perfect. He was expelled from school. He was expelled from school, यानी स्कूल से उसे एक्सपेल कर दिया गया। उसे गांव से खदेड़ के निकाल दिया गया है। He has been expelled from the city. He has been expelled from the city, यानी शहर से उसे एक्सपेल कर दिया गया है। एक्सपेल किसी को कर देना मतलब उसे निकाल देना। उसके मुंह पे एक जोर का तमाचा लगा। अपने बच्चों को पीटा मत करो। He got a hard smack. He got a hard slap. थप्पड़ को स्लैप, तमाचे को, बहुत जोरदार तमाचे को, और जो चोट लगती है उसे स्मैक कहते हैं, smack. He got a hard smack. Smack को एज अ वर्ब यूज करने के लिए कैसे कर सकते हैं, इस सेंटेंस को देखिए। Don't smack your children. Don't smack your children, यानी अपने बच्चों को स्मैक मत किया करो, यानी उन्हें पीटा मत करो। वो थोड़ी थोड़ी मुस्कुरा रही है, थोड़ी थोड़ी वो मुस्कुरा रही है। She is smiling slightly और faintly. She is smiling slightly और फेंटली, यानी थोड़ी थोड़ी मुस्कुरा रही है। वो तो अपने आप में ही मुस्कुराता रहता है। English में कह सकते हैं he keeps smiling to himself. He keeps smiling to himself. He keeps smiling to himself. अपने आप में ही, यानी खुद ही खुद मुस्कुराता रहता है। इतनी बेवकूफ़ी भरा सवाल वो ही पूछ सकता है। Only he can ask such a dumb question. Such a dumb question, यानी बेवकूफ़ी भरा सवाल। वैसे डम का मतलब dumb is a person who can't hear, but dumb also means stupid. So only he can ask such a dumb question. सिर्फ वही पूछ सकता है इतना बेवकूफ़ों वाला सवाल। ज़्यादा बेवकूफ़ बनने का ड्रामा मत करो। Don't try to act dumb.
Don't try to act dumb. यहाँ पर बी साइलेंट होता है, बिल्कुल जैसे कि कॉम में होता है, कॉम कंघी को कहते हैं कॉम, जैसे कि थम में होता है अंगूठा, थम, बी साइलेंट होता है, वैसे ही डम, बी यहाँ पर साइलेंट है। Don't try to act dumb. That's it for this video. आशा करता हूँ कि आपने कुछ ना कुछ इस वीडियो से ज़रूर सीखा होगा। इसी तरह से अपनी English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं नेक्स्ट video lesson में। Till then take care and bye bye.